आज के समय में हर घर में एक या दो या चार यूजर Facebook यूज करते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि Facebook आपका डाटा ट्रैक करता है? दोस्तों, हर किसी के फ़ोन में पर्सनल डाटा होता है। हर कोई अलग अलग ऐप से बात करता है अलग अलग मैसेज भेजता है। हर कोई सिक्योर रहने के लिए विभिन्न प्रकार के ऐप का इस्तेमाल करता है। लेकिन जानिए, Facebook आपके डाटा को ट्रैक करता है। कैसे ट्रैक करता है, उसके पास एक्स्ट्रा फीचर है, कैसे उसको ऑफ करना है, इसकी जानकारी इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। यदि आप चाहते हैं कि आपका डाटा Facebook के पास ना जाए, कहीं वो लीक ना करे, अपने सर्वर पर स्टोर ना करे, तो आप इस वीडियो को देखकर आसानी से उसे ऑफ कर सकते हैं। तो चलिए चलता हूँ मोबाइल के स्क्रीन पर और बताता हूँ पूरा प्रोसेस क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको Facebook एप्लीकेशन को ओपन करना है। यहाँ से मैं ओपन कर देता हूँ। Facebook ओपन करने के बाद में यहाँ पर थ्री पड़ी लाइन है, यानी कि प्रोफाइल के आइकन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। आपको क्लिक करना है सेटिंग एंड प्राइवेसी के बटन पर। यहाँ पर आपको फिर से सेटिंग के बटन पर क्लिक करना है। सेटिंग के अंदर आने के बाद में आपको स्क्रॉल डाउन करना है। सिक्योरिटी के अंदर में आपको दिखाई दे रहा है off Facebook activity. आपको Facebook activity के ऊपर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं Facebook डेटा किस तरह से ट्रैक करता है, किस किस ऐप से ट्रैक करता है, ट्रूसेलर से, इस तरह से अन्य भी ऐप है, व्यू करके आप यहाँ से देख सकते हैं बहुत सारे ऐप से यह ट्रैक करता है। इसे ऑफ करने के लिए सबसे पहले आपको क्लियर करना होगा। चलिए नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिए और यहाँ पर देखिए दिखाई दे रहा है क्लियर हिस्ट्री, इस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लियर हिस्ट्री पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको क्लियर हिस्ट्री पर क्लिक करके क्लियर कर देना है। इस पर मैं क्लिक करता हूँ, यह देखिए क्लियर हो गए हैं। अब आपको इस फीचर को डिस्कनेक्ट करना है। इसके लिए आपको नीचे क्लिक करना है डिस्कनेक्ट फीचर एक्टिविटी, यहाँ पर क्लिक करना है ताकि भविष्य में इस तरह का ना हो। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ से आपको इस बटन को ऑफ कर देना है। यहाँ से मैं ऑफ कर देता हूँ। टर्न ऑफ के बटन पर क्लिक कर देना है। इस तरह से आसानी से आप फ्यूचर में होने वाले एक्टिविटी को ऑफ कर सकते हैं ताकि आपका डेटा Facebook के पास ना जाए। इस वीडियो से संबंधित कोई भी सवाल हो, सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में बताएं। मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद।